हेलो फ्रेंड मेने नेक्स वीडियो में आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में आप लोग देखे कि हम लोग किस तरह से AC का काम करते हैं और उसका फिटिंग और सर्विस करते हैं तो चलिए वीडियो की माधियम से हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखे अभी हम लोग स्प्लिट AC का सर्विसिंग कर रहे हैं तो ये बुलू इस्टार का स्प्लिट AC का ये आउटडोर है और अभी हम लोग उसको जेटपम की मदद से साफ सफाई कर रहे हैं मतलब उसको हम लोग सर्विसिंग कर रहे हैं और देखे ये रूम है जिस पर AC लगेगा अभी जो घड़ी जहां पर लगा हुआ है उसको उपर लाइट है तो उस जगह पर AC लगेगा क्योंकि वही एक दिवाल का ऑप्शन था और कहीं पर ऑप्शन नहीं था तो देखे इसी जगह पर AC ल कर दिये तो यह कस्टमर का बच्चा है चोटा सा जो हम लोग को हर चीज में काइट कर रहा है समानुमान के लिए तो अभी हम लोग देखे उसका प्लेट को लगा दिये हैं और उसको होल भी कर दिये तो जो भी वीडियो देखे मैं इसको स्टॉप नहीं करूगा चंटिन्य सर्विस होता है या फिटिंग होता है तो दीखे इसका रूम कितना गंदा हो जाता है तो दीखे यह इसका रूम है कस्टमार का दीखे कितना गंदा होगी है तो चली अभी हम लोग आपको दिखाते है कि इसका पीछे का पाइप किस तरब से निकलेगा और कहां जाएगा त तो इस जगान पर होल से निकला है और इसके ओपर छोड़ है और चटप पर पाइप चल जाएका जो यहूसरत न्िकला हूए है तो यह मैकैनिक है तो यह मैकैनिक क्या करेंगी होल को बढ़ा कर रहे है कि जिससे copper pipe, wire drain pipe अराम से बाहर की तरफ निकल जाए तो इनका काम है हम लोग आगे से उसको छेदा कर दिये है बढ़ियां से तो पर back side से भी थोड़ा हम लोग उसको बढ़ियां से उसको छिल दे रहे हैं कि पैप निकलने में दिक्कत ना हो तो इसका लेकर हम लोग थोड़ा उसको hole कर रहे है तो देखिए कितना इटा बालूग गिरा है तो देखिए अभी इसका हम लोग outdoor fitting करेगा तो ये देखिए outdoor का bracket होता है जिसमें इसी outdoor रहता है तो अभी उसको क्या है कि हम लोग बहुत अच्छी तरीका से उसको टैन टूट करके fit करेगे क्योंकि outdoor का जितना भी बजन रहता है सब ये stand पर ही रहता है और stand ही पूरा उसका load लेके रहता है तो इस पे दो stand रहता है एक left और एक right तो अभी हम लोग इसका left वाला stand को fitting करेगा है तो देखिए इसका outdoor है जो blue star company का इसका outdoor है तो अभी हम लोग क्या है कि इसके उपर में outdoor fit करेगे तो देखिए हम लोग काम करते करते रात होगिया है तो अभी हम लोग क्या है कि इतना ही काम को रहने देगे फिर हम लोग next वीडियो में आपको बताएगे कि इसका pipeline इसको fitting करके ये किस तरह से दिखेगा तो आप लोग वीडियो को like, subscribe जरूर करिए